Hello friends, welcome to study with Crazy Guru. Friends, आज हम CRPF Tradesman में जो जॉब नोटिफिकेशन निकला है, ड्राइवर, ड्राइवर, मैकेनिक्स और बहुत सारे पोस्ट पे निकला है, तो उस पर जो हम टेस्ट सीरीज का श्रृंखला स्टार्ट किए हुए हैं। तो टेस्ट सीरीज के श्रृंखला में सामान्य अध्ययन, देखिए सामान्य ज्ञान एंड सामान्य अध्ययन मतलब general knowledge and general awareness का टेस्ट सीरीज नंबर 6 जो है हम डिस्कस करने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ हम 10 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, लेकिन 10 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, आपको बताएंगे किस तरह एग्जाम में पूछे जाते हैं, पूछे गए हैं और किस तरह पूछे जाएंगे, ऐसे क्वेश्चन हम बताएंगे। 10 क्वेश्चन मीन्स 50 क्वेश्चन के बराबर आपको क्वेश्चन बताएंगे। सो क्वेश्चन कैसे आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, वीडियो के लास्ट तक जुड़े रहिए और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ लीजिएगा, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और क्लास को शेयर कीजिए। जो भी आपका दोस्त हो, जो भी आपका जो फ्रेंड है, आपका जो CRPF Tradesman का फॉर्म डालने हैं, उनको बताइए study with Crazy Guru channel पर जो क्लास है वो स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए ये आपका सिलेबस है, general aware, general intelligence and reasoning 25 question पूछे जाएंगे। उसके बाद देखिए general knowledge and general awareness 25 question, mathematics से 25 क्वेश्चन रहेंगे और जनरल हिंदी या जनरल इंग्लिश दो सेक्शन रहेंगे, जनरल हिंदी या जनरल इंग्लिश 25 क्वेश्चन रहेंगे। तो आप बोलिए सर कौन सा सेक्शन करें। देखिए हम आपको सलाह देंगे आप जनरल हिंदी कीजिए, जनरल हिंदी का 25 क्वेश्चन कीजिए, ठीक है। यदि जो भी स्टूडेंट का यदि जनरल इंग्लिश सही होगा तो ठीक है, यदि उनको लगे जनरल इंग्लिश तो वो जनरल इंग्लिश करें, लेकिन यदि आपको लगे नहीं हम जनरल इंग्लिश से अच्छा हम जनरल हिंदी पर टाइम देंगे और क्वेश्चन कम से कम 23 क्वेश्चन करके आएंगे। देखिए 2 क्वेश्चन थोड़ा सा मतलब मिस्टेक हो जाता है, क्वेश्चन जब सॉल्व कीजिएगा ना तो एक दो क्वेश्चन गलत हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन 23 क्वेश्चन 25 में से जनरल हिंदी में से आप लेके आइएगा, तो इसलिए आपको, अ, मतलब जनरल हिंदी करना ही है। और इसमें निगेटिव मार्किंग भी है, याद रखिएगा, इसमें निगेटिव मार्किंग है और 2 आवर का एग्जाम होगा। देखिए ये नंबर नोट कर लीजिए, seven five six four eight six four four five nine, जो शशि कुमार के नाम से सेव कर लीजिए। कोई भी डाउट हो तो आप इस नंबर से आप, अ, पूछ सकते हैं, ठीक है। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? फर्स्ट क्वेश्चन है, किसी प्रदेश के अक्षांश को कोणीय दूरी के संबंध किस, अ, संबंध से अभिव्यक्त किया जाता है? क्या है? किसी प्रदेश के, किसी प्रदेश के जो अक्षांश है उसको कोणीय दूरी के किस संबंध से अभिव्यक्त, अभिव्यक्त किया जा सकता है? तो किससे अभिव्यक्त किया जा सकता है? देखिए भूमध्य रेखा से। भूमध्य रेखा को हम विषुवत रेखा भी कहते हैं। क्या कहते हैं? भूमध्य रेखा को हम विषुवत रेखा भी कहते हैं, ये याद रखिएगा। क्या कहते हैं? भूमध्य रेखा को विषुवत रेखा भी कहते हैं, तो ये आप याद रखिएगा, ठीक है। विषुवत रेखा कहा जाता है। तो इसके बारे में देख लेते हैं और जितना भी महत्वपूर्ण जानकारी है आपको दे देंगे। क्या है देखिए, किसी प्रदेश के अक्षांश को कोणीय दूरी के संबंध में भूमध्य रेखा को में को अभिव्यक्त किया जाता है। विषुवत रेखा के जो ऊपरी भाग है उसे हम उत्तरी गोलार्ध कहते हैं और दक्षिणी जो भाग है उसको हम दक्षिणी गोलार्ध नाम दिया जाता है, तो ये आप जानते होंगे। उसके बाद देखिए प्रत्येक गोलार्ध को ताप के आधार पर कई भागों में बांटा जाता है, जिसे हम जोन कहते हैं। जोन मीन्स मतलब कटिबंध कहते हैं, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, उष्ण कटिबंध कर्क रेखा और मर्क, मकर, मकर रेखा के बीच का क्षेत्र होता है। क्या होता है? जो ट्रॉपिकल जोन है ना, जिसे हम उष्ण कटिबंध भी कहते हैं, वो कर्क रेखा और मर्क, मकर रेखा के बीच का शीर्ष होता है, याद रखिएगा। उसके बाद देखिए उष्ण कटिबंध जो है, उष्ण कटिबंध में जो सूर्य है जो शीर्ष पर चमकता रहता है और इस भाग में अधिक तापमान होता है, अधिक गर्मी होता है और वर्षा भी अधिक होता है। तो ये याद रखिएगा, क्वेश्चन जो है वीवीआई है। यहाँ पे क्या होता है, अधिक तापमान होता है, अधिक गर्मी होता है और अधिक वर्षा भी होता है। तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण है, ये याद रखिएगा। उसके बाद बता दीजिए भूमध्य रेखा। आपको बोलिए सर भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा जो है तेरह दे, देशों से, मतलब तेरह कंट्री से होके गुजरता है, ये याद रखिएगा, तेरह देशों से होके गुजरता है, ये याद रखिएगा। उसके बाद आपको बताते क्या होता है, पूरे वर्ष जो भूमध्य रेखा पर दिन का तापमान जो होता है स्थिर, स्थिर होता है, स्थिर मीन्स कांस्टेंट होता है, तो ये याद रखिएगा। उसके बाद बताते हैं यहाँ पर जो, यहाँ पर जो भूमध्य रेखा है, भूमध्य रेखा पर सबसे कम सूर्योदय एवं सूर्यास्त भी होता है और सूर्य का जो दैनिक तापमान होता है क्षितिज मतलब हॉरिजॉन्टल के लंबवत होता है। तो ये जितना भी क्वेश्चन बताए हैं आप, जितना भी पॉइंट बताए इस क्वेश्चन के मुताबिक, ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन यहाँ से आपको देखने को मिल जाएगा। तो आपको बताया था ना, एक क्वेश्चन बताएंगे लेकिन एक क्वेश्चन से कितना क्वेश्चन बता देंगे, ठीक है। तो 21 का ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी हरित गृह गैस नहीं है? क्या पूछा है? नहीं है पूछा है। तो देखिए आपका आंसर सही से दे दीजिएगा। कार्बन डाइऑक्साइड यस ये है, मीथेन है, नाइट्रस ऑक्साइड है, लेकिन नाइट्रोजन नहीं है। तो क्वेश्चन सही से पढ़िएगा। पूछा है कौन सी जो गैस है हरित गृह गैस नहीं है, तो नाइट्रोजन नहीं है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है, नहीं है पूछा है तो क्वेश्चन सही से पढ़िएगा। तो 22 का ऑप्शन जो डी है करेक्ट आंसर है। तो इसके बारे में देख लेते हैं क्या है। देखिए हरित गृह प्रभाव के लिए मुख्यतः जो जिम्मेदार गैस है वो सी ओ टू गैस होता है। तो ये क्वेश्चन भी भी आई क्वेश्चन आपसे पूछे जाएगा। सबसे जो मुख्यतः गैस कौन है जिम्मे, जिम्मेदार जो हरित गृह गैस के लिए, तो ग्रीन हाउस गैस के लिए, ग्रीन हाउस गैस के लिए सी ओ टू जिम्मेदार है। उसके बाद देखिए सूर्य के ऊष्मा को पृथ्वी विकिरण द्वारा प्राप्त करती है और उसे अवशोषण करती है, अवशोषित करती है, मतलब अवशोषण करती है, तो ये याद रखिएगा। उसके बाद देखिए पृथ्वी गर्म होने पर ऊष्मा छोड़ती है, जब वह उस, जब वह ऊष्मा वायुमंडल में जाती है तो सी ओ टू गैस जो है छतरी की तरह उस ऊष्मा को रोकती है और पुनः ऊर्जा जो है पृथ्वी पर वापस करती है, जिससे पृथ्वी पर अत्यधिक गर्म हो जाती है। जो पृथ्वी पर जो वो तापमान होती है वो क्या हो जाती है, वो बढ़ जाती है।
ग्लोबल वार्मिंग से अनेक वायुमंडलीय समस्याएं उत्पन्न होती है, तो ये याद रखिएगा। उसके बाद बोलिए सर थोड़ा सा ग्रीन हाउस गैस के बारे में बता दीजिए। देखिए ग्रीन हाउस गैस के बारे में आपको बता दें, इसके बारे में सन 1823 ईस्वी में, कब? 1823 ईस्वी में ग्रीन हाउस गैस के बारे में कौन बताया था? जोसेफ कुरियर के द्वारा, जोसेफ कुरियर के द्वारा बताया गया था। कब? 1823 ईस्वी में। तो क्वेश्चन जो है ऐसा पूछा जाएगा, जोसेफ, देखिए J O S E P H, Joseph Fourier के द्वारा बताया गया था। तो ये आप लोग डाउन मतलब पेन डाउन कर लीजिए, ऐसा नहीं कि सिर्फ सुन लीजिए, कॉपी पर एक पेन डाउन कर लीजिए CRPF Tradesman लिख के, और जितना भी पॉइंट बता रहे हैं ना आप लोग मतलब पेन डाउन करते चलिए, एग्जाम में आएगा आप लोग सही कर दीजिएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? 23 क्वेश्चन देखिए, इन सम्राटों में से कौन अंतिम दिनों में अपने पुत्र का बन, बन, बंदी था, मतलब उसको जेल में बंद कर दिया था। कौन जो मतलब शासक था उसको जेल में अपने पुत्र के द्वारा जेल में कैद कर दिया गया था। तो शाहजहां के बारे में आप लोग जानते हैं। औरंगजेब जो है शाहजहां को क्या करता है, मतलब <clears throat> मतलब जेल में कैद कर देता है और वह शासक बन जाता है। तो क्वेश्चन जो है वीवीआई क्वेश्चन है, याद रखिएगा। तो इसके बारे में आपको जितना भी महत्वपूर्ण जानकारी है आपको बता देते हैं, कैसा क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। देखिए शाहजहां जो है अपने अंतिम दिनों में अपने पुत्र का बंदी, बंदी था, याद रखिएगा। उसके बाद देखिए मयूर सिंहासन का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? तो देखिए मयूर सिंहासन का जो निर्माण है आपका शाहजहां के द्वारा करवाया गया था। तो एक क्वेश्चन आप वीवीआई क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। जो नादिर शाह है वो मतलब, मतलब तबाह कर देता है, याद रखिएगा। उसके बाद देखिए इनके शासनकाल को मध्यकालीन भारत में मुगल जो काल है उसमें स्थापत्य कला का स्वर्ण युग। देखिए क्वेश्चन आपसे पूछ देगा मुगल काल में स्थापत्य कला का स्वर्ण युग किसके शासनकाल को कहा गया है? तो शाहजहां के शासनकाल को कहा गया है। यदि पूछे चित्रकारी में, मतलब चित्रकारी में जो स्वर्ण युग है वो किसके शासनकाल में था मुगल शासनकाल में? तो वो जहांगीर के शासनकाल में था। तो क्वेश्चन जो है यहाँ से वीवीआई क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन पूछ देगा वो अपने नाम पर शाहजहां जो है अपने नाम पर शाहजहानाबाद नगर बसाया था, तो ये याद रखिएगा। उसके बाद क्वेश्चन पूछ देगा जो वीवीआई है आना सिक्के, आना सिक्के मतलब जानते हैं ना, चार आना आठ आना ये सब जो चलता है लोग आप लोग जानते होंगे ना, जो अभी सिक्का बंद भी हो गया है। तो आना सिक्के का जो प्रचलन करवाया था किसके द्वारा करवाया गया था? तो शाहजहां के द्वारा करवाया गया था, ये याद रखिएगा। और उसे जो आगरा के किले में कैद किया गया था सोलह सौ अंठावन से सोलह सौ छियासठ ईस्वी तक उसको कैद किया गया था और सोलह सौ छियासठ ईस्वी में इसका मृत्यु हो जाता है, शाहजहां का मृत्यु हो जाता है। और उसका समाधि कहाँ पे है? तो समाधि ताजमहल में है। क्वेश्चन जो है आपको क्वेश्चन पूछ सकता है, शाहजहां का जो मतलब समाधि है कहाँ पे है, तो ताजमहल में समाधि है। उसके बाद क्वेश्चन पूछ देगा जो ताजमहल का निर्माण करवाया गया था किसके याद में करवाया था, तो मुमताज बेगम के याद में जो शाहजहां है वो ताजमहल का निर्माण करवाता है। और शाहजहां का जो बचपन का नाम था खुर्रम था, याद रखिएगा। बहुत सारे जो स्टूडेंट हैं खुसरो और खुर्रम में क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि आप study with Crazy Guru channel पे पढ़ते हैं। तो बताए ना क्वेश्चन कैसे पूछे जाएंगे सब हम आपको बताएंगे। शाहजहां के जो बचपन का नाम था खुर्रम नाम था, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन जो है वीवीआई क्वेश्चन है। उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछेगा जो शाहजहां, शाहजहां का पूरा नाम पूछेगा। तो शाहजहां का पूरा नाम आप लोग नोट कर लीजिए, जितना भी मुगल सम्राट आपको बताएंगे सबका पूरा नाम आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो शाहजहां का जो पूरा नाम था अल आजाद अबुल, क्या नाम है, अल आजाद अबुल मुजफ्फर साहब उद दिन मोहम्मद खुर्रम नाम था। किसका नाम था, शाहजहां का। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। और जो मतलब आठ साल, जो आठ साल आगरा के किले में जो कैद रहा है वो मतलब शाहजहां, तो उनका जो देखभाल किया था किसके द्वारा किया गया था, जहां आरा के द्वारा, जहां आरा के द्वारा देखभाल किया गया था। और जहां आरा कौन थी, तो जहां आरा जो थी आपका शाहजहां के पुत्री थी। तो क्वेश्चन जो है ये भी क्वेश्चन आपसे देखने को मिल जाता है, क्वेश्चन वीवीआई है। उसके बाद क्वेश्चन एक पूछ सकता है जो एक इतिहासकार था, एक इतिहासकार जो था अब्दुल हमीद लाहौरी, कौन था, तो अब्दुल अमी, अब्दुल हमीद लाहौरी जो था शाहजहां के दरबारी इतिहासकार था। तो क्वेश्चन जो है आपको देखने को मिल जाएगा, ये याद रखिएगा। उसके बाद पूछेगा सर मुगल बादशाह, मुगल जो शासनकाल था, मुगल शासनकाल 1526 से स्टार्ट होता है और अठारह सौ अंठावन ईस्वी तक चलता है, एक नवंबर अठारह सौ अंठावन ईस्वी तक चलता है, याद रखिएगा। क्योंकि एक नवंबर अठारह सौ अंठावन ईस्वी को जो मतलब ब्रिटिश का नाम था वो मुगल वंश की मतलब पतन कर देता है और क्या करता है, मतलब जो शासन है भारत में ब्रिटिश इंडिया के हाथ से लेके, मतलब ब्रिटिश कंपनी के हाथ से लेके अपने हाथों में जो ब्रिटिश का जो क्राउन है महारानी थी वो अपने हाथ में कर लेती है। कब, एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को। और वायसराय की, भारत के वायसराय लॉर्ड कैनिंग को बनाया जाता है। तो क्वेश्चन जो है आपको बताया ना, इतना क्वेश्चन वीवीआई क्वेश्चन था, आपको बता दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन 24 क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन क्या है, माध्यम के तापमान में वृद्धि के साथ प्रकाश की गति क्या है, माध्यम के तापमान में यदि वृद्धि होती है तो प्रकाश की गति क्या होती है। तो देखिए तापमान में वृद्धि होगी माध्यम में तो प्रकाश की गति भी इंक्रीज कर जाती है, मतलब बढ़ जा, बढ़ जाती है। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, 24 का ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। तो इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए माध्यम के तापमान में वृद्धि के साथ प्रकाश की जो गति है वो क्या होती है, इंक्रीज कर जाती है। इंक्रीज मतलब समझ गए ना, मतलब बढ़ जाती है। एक क्वेश्चन वीवीआई है। उसके बाद देखिए प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा होती है जो विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में संचारित होती है। तो ये पॉइंट याद रखिएगा। विद्युत मतलब प्रकाश क्या है, प्रकाश एक ट्रांस, ट्रांसवर्स वेव है। तो क्वेश्चन ऐसा भी क्वेश्चन आपसे देखने को मिल सकता है और वह जो प्रकाश है विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में संचारित होती है।
उसके बाद देखिए इसका ज्ञान हमें, देखिए प्रकाश है, प्रकाश का ज्ञान आपको कैसे होते हैं, कैसे आप महसूस करते हैं प्रकाश है, तो जानते हैं ना आंखों से। किसे महसूस करते हैं, तो आंखों से महसूस करते हैं, तो ये भी याद रखिएगा। उसके बाद देखिए जो प्रकाश का तरंग दैर्ध्य होती है उनचालीस सौ एंगस्ट्रॉम से अठहत्तर सौ एंगस्ट्रॉम के बीच होता है, ये याद रखिएगा। उसके बाद देखिए प्रकाश के वेग की गणना सबसे पहले किसके द्वारा की गई थी, तो रोमर के द्वारा की गई थी। क्वेश्चन जो है आपको एक क्वेश्चन वीवीआई है, क्या है, वीवीआई है। देखिए वीवीआई लिख दिए, क्वेश्चन आपसे यहाँ से पूछे जाते हैं। उसके बाद देखिए वायु तथा निर्वात में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है। वायु तथा निर्वात, निर्वात मतलब जानते हैं ना, वैक्यूम बोलते हैं इंग्लिश में। वायु और निर्वात में प्रकाश की चाल जो है सबसे अधिक होती है, three into ten power eight metre per second होती है। तो क्वेश्चन जो है आपको यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, याद रखिएगा। और लैम्डा इज इक्वल टू क्या होता है, वेलोसिटी अपन फ्रीक्वेंसी होता है। और लैम्डा का जो मतलब लैम्डा इज इक्वल टू क्या होता है, वेलोसिटी बोलते हैं फ्रीक्वेंसी होता है। और सबसे ज़्यादा जो वेवलेंथ पाया जाता है, मतलब लैम्डा जो पाया जाता है रेड लाइट में पाया जाता है। किसमें, रेड लाइट में, मतलब देखिए रेड लाइट में पाया जाता है, मतलब पर, लाल प्रकाश में पाया जाता है। क्वेश्चन जो है आपको यहाँ से पूछे जाते हैं, याद रखिएगा। और सबसे कम, सबसे कम जो है आपका लैम्डा पाया जाता है गामा किरणों में पाया जाता है। किसमें, गामा किरणों में सबसे कम जो लैम्डा पाई जाती है और रेड लाइट में सबसे ज़्यादा लैम्डा पाई जाती है। तो क्वेश्चन जो है आपके लिए महत्वपूर्ण है, जितना बता दिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वार्ट्ज। क्वार्ट्ज जो है किससे बनता है बताइए। क्वार्ट्ज जो है किससे बनता है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड से बनता है, मतलब ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। एक क्वेश्चन वीवीआई है, क्या लिख दिए, वीवीआई लिख दिए। VVI very very important question जो है आपको सीआरपीएफ Tradesman से यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये मत कहिएगा सर क्वेश्चन इजी आएगा। देखिए यहाँ पर, पर मतलब आपको बता दिए तो यहाँ इजी है, लेकिन क्वेश्चन जब वहाँ आएगा ना तो आपको मतलब थोड़ा सा डाउट में डाल देगा। क्वेश्चन आप क्वेश्चन पढ़िएगा आप कंफ्यूज हो जाइएगा। तो क्वेश्चन यहाँ पे जितना सॉल्व कर सकते हैं आप यहाँ सॉल्व कीजिए। तो क्वार्ट्ज किससे बनता है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड, ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर है, ठीक है। इसके बारे में देख लेते हैं क्या है। देखिए क्वार्ट्ज जो है सिलिकॉन डाइऑक्साइड से बनता है। क्वार्ट्ज का जो उपयोग है घर या यंत्र आदि बनाने में किया जाता है, याद रखिएगा। उसके बाद देखिए क्वार्ट्ज जिसे एस आई ओ टू भी सूत्र है इसका, यह प्रकृति में पाया जाने वाला बहुतायत मात्रा में खनिज है। क्वार्ट्ज जो है प्रकृति में पाया जाने वाला एक खनिज है जो बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। कैल्शियम से, देखिए उसके बाद में देखिए कैल्शियम सिलिकेट का सूत्र आपसे क्वेश्चन पूछ देगा, C A two O four S I है। कैल्शियम सिलिकेट का सूत्र क्या है, C A two O four S I है, याद रखिएगा। उसके बाद देखिए सोडियम सल्फेट एक सरल अकार्बनिक यौगिक होता है, ये याद रखिएगा। उसके बाद देखिए सोडियम सल्फेट का अनुसूत्र क्या है, N A two S O four A है।
उसके बाद देखिए सोडा कांच का निर्माण, सोडा कांच का निर्माण जो है सोडियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट और सिलिका संगठन से होता है। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है सोडा कांच का निर्माण किससे होता है? सोडियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट और सिलिका संगठन से होता है। तो क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण है, क्वेश्चन जो है यहाँ से देखने को मिल जाता है। उसके बाद थोड़ा सा और बता दें, देखिए क्वार्ट्ज, क्वार्ट्ज जो होता है एक प्रकार का चमकीला पत्थर होता है और इसका जो गलनांक होता है ना 1713 डिग्री सेल्सियस होता है, ये याद रखिएगा। और पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला यदि तत्व पूछेगा तो क्वार्ट्ज का स्थान आता है, सेकेंड स्थान है। और तब बोलिए सर फर्स्ट स्थान किसका है? फर्स्ट स्थान है फेल्सपार का। किसका? फेल्सपार का है। तो ये नोट कर लीजिए, फर्स्ट स्थान जो पृथ्वी के भूपर्पटी पर पाए जाने वाला जो खनिज है, फर्स्ट स्थान फेल्सपार का है और सेकेंड स्थान किसका है? क्वार्ट्ज का है। तो ये नोट रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन वीवीआई क्वेश्चन है, हैलोजन जो कांच पर प्रहार करती है। क्या है? हैलोजन जो कांच पर प्रहार करती है क्या होती है? फ्लोरीन। फ्लोरीन, फ्लोरीन जो है, जो हैलोजन गैस होती है वो क्या करती है? कांच पर प्रहार करती है। तो जितना भी महत्वपूर्ण जो पॉइंट है आपको हम बता देते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या है, आवर्त सारणी के, आवर्त सारणी के जो वर्ग, वर्ग मतलब जो क्लास बोलिए सेवनटीन में मतलब सत्रह में स्थित कुल, कुल पांच तत्वों फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एस्ट-, एस्टेनिन जो है को सामान्यतः हैलोजन कहा जाता है। देखिए वर्ग सत्रह में पांच तत्व है, जो आ, आ, जो पांच तत्व है वो मतलब आपका हैलोजन में आता है। क्या क्या है? फ्लोरीन है, क्लोरीन है, ब्रोमीन है, आयोडीन है, एस्टोनिन है। ये नोट कर लीजिएगा, क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। उसके बाद देखिए इन सभी तत्वों के लवण समुद्री जल में अधिक मात्रा में पाया जाता है। क्या है? इन सभी तत्वों के जो लवण है समुद्री जल में अधिक मात्रा में पाया जाता है। फ्लोरीन का परमाणु संख्या कितना है? देखिए फ्लोरीन का परमाणु संख्या नाइन है। कितना है? फ्लोरीन का परमाणु संख्या नाइन, क्लोरीन का परमाणु संख्या सत्रह, ब्रोमीन का परमाणु संख्या पैंतीस और आयोडीन का परमाणु संख्या कितना है? तिरपन है। याद रखिए, नोट कर लीजिए। और एस्टे-, एस्टेटिन, एस्टेटिन का परमाणु संख्या पचासी है। तो क्वेश्चन जो है यहाँ से पूछे जाएंगे, ये याद रखिएगा, समझ गए होंगे। उसके बाद देखिए सभी हैलोजन तत्व अध्रुवीय सहसंयोजक द्विपरमाणविक अणुओं के रूप में पाए जाते हैं, ये नोट कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए फ्लोरीन और क्लोरीन हरे नीले रंग की गैसें होती है। क्या क्या है? देखिए हरे रंग की गैस कौन कौन होती है? फ्लोरीन और क्लोरीन। ब्रोमीन जो होते हैं लाल भूरे रंग का वाष्पशील द्रव है। तो ये दोनों पॉइंट नोट कर लीजिएगा, क्वेश्चन आपसे पूछे जाएगा। उसके बाद देखिए आयोडीन जो होते हैं बैंगनी रंग का एक ठोस है और एस्टोटिन जो है रेडियो एक्टिव तत्व है। तो क्वेश्चन आपसे जितना भी बताए हैं सब महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपसे देखने को मिल जाएगा।
उसके बाद एक चीज़ और बता दें जो महत्वपूर्ण पॉइंट है, क्लोरीन और ब्रोमीन। क्या है? क्लोरीन और जो ब्रोमीन है, दोनों जो गैस का यूज किया जाता है पीने के पानी और स्विमिंग पूल में या जो ताज़ा घाव है उसके, उसके, उसमें जो कीटाणुनाशक को ख़त्म करने के लिए क्लोरीन और ब्रोमीन का यूज किया जाता है। तो इतना क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो हम आपको बता दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 27 पे आते हैं। 27 है क्वेश्चन, वीवीआई क्वेश्चन है, ऋग्वेद में कितने मंडल हैं बताइए। ऋग्वेद में कितने मंडल है? तो 10 मंडल होते हैं। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो इसके बारे में देख लेते हैं क्या है। देखिए ऋग्वेद में 10 मंडल होते हैं, तो ये आप समझ लीजिएगा। उसके बाद देखिए ऋग्वेद में 2 से 7 मंडल को परिवार मंडल के नाम से भी जाना जाता है। देखिए जो मंडल 2 से 7 है उसको हम परिवार मंडल के नाम से भी जाना जाते हैं। उसके बाद बता दें जो 2 से 7 जो मंडल है परिवार मंडल है वो सबसे प्राचीनतम मंडल है। ऋग्वेद में 10वें मंडल पुरुष सूक्त में सर्वप्रथम चतुर्वर्ण का उल्लेख मिलता है, याद रखिएगा। उसके बाद देखिए ऋग्वेद के तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र का उल्लेख है, तो ये याद रखिएगा। और जो माता सावित्री को समर्पित है, तो क्वेश्चन ऐसा भी क्वेश्चन पूछ देगा, गायत्री मंत्र है वो कौन से देवी को समर्पित है, तो माता सावित्री को मतलब ए, समर्पित है। क्वेश्चन स्टेट लेवल या सेंट्रल, सेंट्रल लेवल एग्जाम हो, क्वेश्चन जो बताए ना माता सावित्री वाला क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। तो गायत्री मंत्र में किसका, किनका उल्लेख है, तो माता सावित्री का उल्लेख है, ये याद रखिएगा। और कौन सा मंडल में है, तीसरे मंडल में है। उसके बाद ऋग्वेद में जो आपका सूक्त की संख्या है 1028 है, तो क्वेश्चन पूछ देगा 10 मंडल और 1028 सूक्त है। ऋग्वेद जो है विश्व की प्राचीनतम धार्मिक पुस्तक है। तो क्वेश्चन बताए हैं, जितना भी क्वेश्चन बताए हैं सब क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, 28 क्वेश्चन है, मगध राज्य का उत्कर्ष। क्या पूछा है, मगध राज्य का उत्कर्ष है कब से माना जाता है, तो कब से माना जाता है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व से, मतलब ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसके बारे में देख लेते हैं क्या है। देखिए मगध राज्य का उत्कर्ष जो है छठी, छठी शताब्दी ईसा पूर्व से माना जाता है। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में 16 महाजनपद का उल्लेख मिलता है, ये याद रखिएगा। और क्वेश्चन आपसे पूछ देगा, देखिए बौद्ध साहित्य में, बौद्ध साहित्य में अंगुत्तर निकाय और जैन साहित्य में भगवती सूत्र में 16 महाजनपद का उल्लेख मिलता है। तो ये क्वेश्चन भी, भी आई है, आपको बताया था ना, 10 क्वेश्चन बताएंगे, 50-60 क्वेश्चन के बारे में बताएंगे। और बताया ना क्वेश्चन किस तरह पूछा जाएगा महाजनपद के बारे में आपको बताया ना, क्वेश्चन पूछ देगा अंगुत्तर निकाय, अंगुत्तर जो निकाय है बौद्ध धर्म से संबंधित है और भगवती सूत्र जो है जैन धर्म से साहित्य है, संबंधित है, जिसमें 16 महाजनपद है उसके बारे में बताया गया है।
उसके बाद देखिए अंगुत्तर निकाय जो है अधिक प्रमाणित माना जाता है। मतलब जो अंगुत्तर निकाय जो है बौद्ध धर्म से संबंधित है वो अधिक प्रमाणित माना जाता है। मगध जो मगध वंश के उत्थान में हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश और मौर्य वंश का योगदान है। तो ये सब याद रखिएगा, ये क्रम बाई याद रखिएगा। हर्यक वंश, उसके बाद शिशुनाग, नंद और घनानंद को पराजित करके चंद्रगुप्त मौर्य जो है मौर्य वंश का स्थापना कर देता है। तो ये याद रखिएगा। उसके बाद देखिए मगध शब्द का जो प्रयोग है सर्वप्रथम कहाँ पे किया गया है? अथर्ववेद में किया गया है। उसके बाद देखिए मगध महाजनपद की जो प्रारंभिक राजधानी है गिरिब्रज। गिरिब्रज कहाँ? राजगृह में है। और राजगृह को वर्तमान में क्या बोलते हैं? राजगीर बोलते हैं। तो आप लोग ये याद रखिएगा, मतलब कहाँ पे राजगृह? बिहार में है। उसके बाद देखिए मगध महाजनपद के प्रथम ऐतिहासिक शासक कौन थे? बिंबिसार थे। तो देखिए क्वेश्चन भी भी आई है। मगध साम्राज्य जो है जनपद में सबसे ज़्यादा मतलब फला फूला जो जनपद है उसमें से एक था। क्यों? क्योंकि ये जो है गंगा किनारे बसा था और यहाँ पे जो पहले जो व्यापार होता था, अब ना देखिए व्यापार मतलब रेल से भी होता है, मतलब मतलब भूमि से भी होता है, उसके बाद जल से भी होता है, वायु से भी होता है। लेकिन उस समय जो मतलब व्यापार का सबसे बड़ा साधन था वो क्या था? वो मतलब नदी था, याद रखिएगा। और उस समय वहाँ लोहे का जो मतलब आपका मतलब उपलब्धता के कारण जो मगध था सबसे ज़्यादा मतलब सोलह महाजनपदों में सबसे अधिक शक्तिशाली था। तो क्वेश्चन जो है ऐसा भी क्वेश्चन आपसे देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 29 क्वेश्चन पे आते हैं। 29 क्वेश्चन क्या है? अवमूल्यन। अवमूल्यन का प्रमुख लक्ष्य होता है। तो अवमूल्यन का प्रमुख लक्ष्य क्या होता है? निर्यात को बढ़ावा देना। इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी भी आई है, बहुत सारे एग्जाम में पूछे गए हैं, तो आपसे भी क्वेश्चन पूछ देगा। अवमूल्यन का प्रमुख लक्ष्य क्या होता है? निर्यात को बढ़ावा देना। ऑप्शन बी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसके बारे में देख लेते हैं क्या है। देखिए इसके बारे में देख लीजिए। अवमूल्यन का जो मुख्य लक्ष्य होता है निर्यात को बढ़ावा बढ़ावा देना होता है। अवमूल्यन का अर्थ है कि सरकार द्वारा अपने देश के मुद्रा को विदेशी मुद्रा के संदर्भ में कम कर देना। मतलब अवमूल्यन का मतलब क्या है? अवमूल्यन का मतलब जानते हैं ना, मतलब ह्रास होता है। मतलब किसी देश का जो सरकार है अपने मुद्रा को विदेशी मतलब देश की तुलना में उसको कम कर देना अवमूल्यन कहलाता है। देखिए अवमूल्यन के द्वारा निर्यात को निर्यात बढ़ाकर आयात कम कर, निर्यात को बढ़ाया जाता है और आयात को कम किया जाता है, भुगतान संतुलन को अपने पक्ष में लाना चाहता है। अवमूल्यन भारत सरकार द्वारा अंतिम बार उदारीकरण के वर्ष वर्ष में किया गया था, तो ये याद रखिएगा। उसके बाद देखिए भारत में अब तक तीन बार मुद्रा का अवमूल्यन हो चुका है। कब कब हुआ था? देखिए उन्नीस सौ उनचास में हुआ था, उन्नीस सौ छियासठ में हुआ था और उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। तो ये क्वेश्चन भी भी आई है, ये याद कर लीजिएगा। मुद्रा का जो अवमूल्यन हुआ था कब कब हुआ था? उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ छियासठ और उन्नीस सौ इक्यानवे में किया गया था। तो क्वेश्चन भी भी आई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि भी भी आई क्वेश्चन है, क्वेश्चन है प्रसिद्ध उपन्यास लव स्टोरी जो है किसकी कृति है? तो एरिक संगल के द्वारा लिखा गया है। क्वेश्चन जो है भी भी आई क्वेश्चन है, ये आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं।
तो क्या है देखिए, लव स्टोरी जो उपन्यास है कब लिखा गया था? उन्नीस सौ सत्तर, सत्तर में लिखी गई थी। इस उपन्यास का जो प्रकाश, प्रकाशित तारीख था, प्रकाशन किया गया था 14 फरवरी को वैलेंटाइन डे के रूप में किया गया था। लव स्टोरी, लव स्टोरी जो पुस्तक है 20 से अधिक भाषा में प्रकाशित किया गया था। तो क्वेश्चन जो है आपके लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। तो 30 का ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर है। तो देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन जो है इसी तरह आपका जनरल हिंदी भी आ रहा है, देख ही रहे हैं, उसका प्ले लिस्ट बना हुआ है, इसका सामान्य ज्ञान का भी प्ले लिस्ट बना हुआ है, रीजनिंग का भी रेगुलर आ रहा है और आपका मैथमेटिक्स का भी आ रहा है। और करंट अफेयर स्टैटिक जीके है, आपको हम बीच बीच में लाते रहेंगे, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो क्या करना है, चैनल पे study with Crazy Guru channel पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और क्लास को शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।